नमस्ते, प्रणाम, हार्दिक अभिनंदन। आप सुन रहे हैं Sootji Boley। इस वाचक कन्या का नाम इशिता है और आप देख रहे हैं Seeker Sanjeevani का episode number three. First of all thank you so much अपनी जिज्ञासा हमारे साथ शेयर करने के लिए। और आज हम लाए हैं आपके पांच सबसे ज़्यादा आस्क्ड क्वेश्चन। काफ़ी लोगों ने एक ही क्वेश्चन को बार बार अलग अलग रूप से हमसे पूछा है, इसलिए आज हम उन्हें एड्रेस करेंगे।
तो पहला सवाल ये है, काफ़ी लोगों ने ये पूछा है कि बहुत बार देखा गया कि इंद्रदेव जो हैं वो अक्सर कर काफ़ी कथाओं में दूसरों की तपस्या क्यों भंग करते हैं?
सबसे पहले हम वेदों से शुरू करते हैं, ठीक है। वेदों में सबसे बड़ा है ना इंद्र भगवान को माना गया है। सारे जितने भी यज्ञ होते हैं, हवन होते हैं, वो इंद्र देव के लिए होते हैं। बट अगर इंद्रदेव को, जैसे मैंने आपको पहले ही बताया था, अगर उन्हें सृष्टि के रूप से देखा जाए, जिस संसार में हम रह रहे हैं, तो उस संसार में सबसे बड़ी पदवी उसकी है जो सभी देवताओं को ओवरलुक करते हैं। अगर एक संचालन के रूप से देखा जाए, जब इस पूरी सृष्टि में संचालन हो रहा है, सब संचालन को, सब देवताओं को, जैसे वरुण देव हैं, वायु देव हैं, उन सबको ओवरसी कर रहे हैं देवराज इंद्र, देवताओं के राजा।
हम्म।
इंद्र का जो वेपन होता है वो होता है Vajra. Vajra मतलब बिजली। जब भी आप बिजली के बारे में सोचते हो, दो चीज़ें सबसे पहले आती हैं माइंड में, जो कि होती है उसकी चमक। अगर बिजली आती है सबसे पहले लाइट आती है, उसके बाद फिर आती है आवाज़।
हाँ जी, हाँ जी।
तो चमक और आवाज़ Vajra को रिप्रेजेंट करते हैं। जब भी कोई भी, आज तक जितने भी ऋषि मुनि रहे हो, देवता रहे हो, कोई नॉर्मल मनुष्य भी रहा हो, जब भी कोई एक पदवी प्राप्त करना चाहता है या फिर भगवत प्राप्ति करना चाहता है, तो वो ये मेक श्योर करते हैं इंद्र कि ये जो है वो देवता तुल्य है या नहीं। कि जैसे हम बहुत बड़े बन जाते हैं, लोग हमें भगवान मानने लगते हैं कि हमने भगवान तो देखे नहीं, पर आप हमारे लिए भगवान समान हो।
हम्म।
तो इंद्र मेक श्योर करते हैं कि ये जो भगवान समान बनना चाहते हैं, देवता तुल्य बनना चाहते हैं, क्या ये योग्य हैं? तो इंद्र दो तरीके से परीक्षा लेते हैं, ठीक है। पहली परीक्षा होती है इंद्र की चमक। जब भी हम, जब भी कोई तपस्वी, कोई योगी तपस्या में लीन हो, उसके लिए चमक होती है वरदान कि आओ तुम्हारी जो तपस्या है वो पूर्ण हुई, मैं तुमको वरदान देता हूँ, मांगो जो मांगना है। अगर कोई बहुत बड़ा योगी होगा जो सिर्फ भगवान से एक होना चाहता है, वो कहेगा मुझे किसी भी चीज़ की लालसा नहीं है, मुझे आप बस भगवान दिलवा दो, दिलवाना है तो, पर मुझे ना कोई पद चाहिए, ना कोई सोना चाहिए, ना कोई मुद्रिका चाहिए, कुछ भी नहीं चाहिए।
अच्छा, अच्छा, अच्छा।
तो वो होती है चमक। और दूसरी बात होती है आवाज़। अब आवाज़ किसी भी प्रकार से हो सकती है। कितनी सारी कथाएं हैं जिसमें कोई भी योगी या तपस्वी या फिर इवन जब विष्णु भगवान नर नारायण मुनि के रूप में आए थे, जब उन्होंने कृष्ण और अर्जुन का अवतार रखा था, उससे पहले वो नर और नारायण मुनि के रूप में आए थे, ठीक है।
हाँ जी।
जब वो तपस्या कर रहे थे तब इंद्र उनके सामने आकर अलग-अलग पशुओं का रूप बनाते हैं। कभी सिंह की आवाज़ निकालते हैं, शेर की आवाज़, कभी मोर की आवाज़, क्योंकि इंद्र के पास ये एक एबिलिटी थी कि वो किसी भी रूप को परिवर्तित कर सकते हैं, अपने आप को उस रूप में परिवर्तित कर सकते हैं।
हम्म, हम्म, हम्म।
तो वो होता है आवाज़ कि जब भी कोई बैठा हो, अगर वो तपस्वी की इंद्रियाँ चल रही हैं तो वो सुनेगा सामने शेर है, अरे ये शेर मुझे खा जाएगा, क्या वो सही तपस्या है अगर वो ये सोच रहा है कि शेर मुझे खा जाएगा?
हम्म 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 बिल्कुल नहीं।
तो कितने, और अगर आपको एग्जाम्पल में भी देखना है, भागवत में आपको ऐसा एग्जाम्पल मिलता है, राजा परीक्षित जो थे वो एक बार गए थे एक वन में और वो प्यास से बहुत ज़्यादा विचलित हो जाते हैं, तो वो शमीक ऋषि के आश्रम में जाते हैं। शमीक ऋषि से वो पानी मांगते हैं, पर शमीक ऋषि इतना ज़्यादा तपस्या में लीन होते हैं कि वो सुन ही नहीं पाते उनको। तो जो सही मायने में योगी है, तपस्वी है ना, वो अपनी इंद्रियों पे पार पाके, अगर वो इंद्र भी वहां पर आके शेर बनेंगे ना, तो वो उनको पता ही नहीं चलेगा कि साइड में कौन है। तो इंद्र बेसिकली एक ऐसे देवता हैं जो कि मेक श्योर करते हैं कि जिसको भी जो भी मिले वो उसके योग्य हो। इसी वजह से वो बहुत ज़्यादा सबकी परीक्षा लेते हैं, एक्सट्रीम काम करते हुए नजर आते हैं सारी कथाओं में।
हम्म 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 हम्म। तो इसी में एडिशनली एक और सवाल उठ के आया कि जो हनुमान जी की जो कथा है सूरज निगलने वाली, और अभी एक मूवी भी आई है मंकी मैन, उसमें भी ये दिखाया गया है, तो कि हनुमान जी जब सूरज उन्होंने निगल लिया था तो उनको पनिशमेंट मिली थी कि उनकी शक्तियाँ तो छीन ली गई थी।
हम्म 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 हम्म। हाँ जी, हाँ जी।
तो ऐसा क्यों हो गया?
हम्म हम्म,
क्योंकि उनका कोई इविल इंटेंशन तो था नहीं, वो तो बच्चे थे, ना समझ में उन्होंने वो कर लिया, तो ये क्यों है, इसका क्या अर्थ है?
नहीं। हाँ, देखो, हमने पिछली बार डिस्कस किया था कि हनुमान जी का सूर्य को निगलना रिप्रेजेंट करता था कि वो इस पूरे सृष्टि के ज्ञान को जो भी सूर्य रिप्रेजेंट करता है उन्होंने उसको ग्रहण किया।
उससे उनको सारी नॉलेज गेन हो गई थी।
Exactly exactly.
हाँ जी।
अब आप ये देखो कि आप खुद बताओ कि क्या हनुमान जी वो छोटे से जो बच्चे थे जो सूर्य को फल समझ के खा रहे थे, क्या उन्होंने उतनी तपस्या या उतनी मेहनत उस ज्ञान को प्राप्त करने की कर ली होगी?
नहीं, तब तक तो नहीं करी थी।
नहीं करी थी ना। तो अब एक ऐसी स्टोरी आती है इसमें कि इसके बीच में जैसे हमने इंद्र की बात करी है, इस वजह से मैं बताती हूँ कि जब उन्होंने उस सूर्य को अपने मुंह में रखा तब इंद्र ने उन पर प्रहार किया था। किसी लिए? क्योंकि इंद्र मेक श्योर करते हैं कि हर कोई देवता तुल्य या देवता समान या इतना बड़ा जो ज्ञान है उसको अर्जित करे, वो उसके योग्य है या नहीं है। हनुमान जी तब क्योंकि वो छोटे बच्चे थे उसके लिए योग्य नहीं थे, तो हनुमान जी जैसे ही उस सूर्य को रखते हैं अपने मुंह में, इंद्र उन पर Vajra से अटैक करते हैं, मतलब उनकी योग्यता को परखने के लिए, उनकी परीक्षा लेने के लिए। फिर क्या होता है, हनुमान जी ऊपर से नीचे पृथ्वी पर गिरते हैं, मतलब कि वो योग्य नहीं थे उस पॉइंट ऑफ टाइम पे।
हाँ। हम्म।
इसी वजह से हनुमान जी ने तब से लेकर जब तक वो श्री राम से नहीं मिले, बहुत ही भयंकर तपस्या करी थी। राम नाम की कहो कुछ भी कहो, वो तपस्या में लीन रहते थे। और एक और इंटरेस्टिंग ये बात है इसमें कि जब तक उन्होंने तपस्या करी, उसके बाद आपको याद है कि आपने जैसे खुद बोला कि पनिशमेंट मिली उनको, वो पनिशमेंट नहीं थी, बेसिकली ये था कि जब तक तुम इतनी तपस्या नहीं करोगे, जब तक पूरा सूर्य जिस ज्ञान को रिप्रेजेंट करता है उतनी तपस्या नहीं करोगे, तब तक तुम्हारे पास ये ज्ञान भी नहीं होगा।
हाँ जी। हम्म।
सिमिलरली यही सिचुएशन थी कि वो पनिशमेंट नहीं थी, वो एक बहुत फेयर सा एक जजमेंट था कि एग्जैक्टली एग्जैक्टली इवन इवन ये भी नहीं, बस ये था कि अगर तुमको ये फल मिल रहा है, क्योंकि हम ये सोच सुनते हैं कि कर्म करो फल मिलेगा, कर्म करो फल मिलेगा, पर यहाँ पे कोई कर्म ही नहीं था, फल एक्चुअल में फल ही मिल गया था उनको।
बेसिकली एक स्टेटमेंट था कि आगे भी कोई और ना ट्राई करे, कुछ इविल इंटेंशन को लेके ना ट्राई करे। हम्म हम्म। हम्म। एक्चुअल में हाँ जी।
तो उनको बोला गया कि जब तुम कर्म करोगे तब तुमको ये फल हम वापस दे देंगे। उनको याद किसने दिलाया था? जामवंत ने याद दिलाया था।
हम्म।
जामवंत का जब आप ओरिजिन सुनोगे तो वो ब्रह्मा जी से हुआ था, ब्रह्मा जी का अंश माना जाता है, और ब्रह्मा जी के तो चार सर ही वेदों को रिप्रेजेंट करते हैं।
अच्छा। हम्म।
तो वो यही मतलब था कि सारी विद्या उनके पास जो आई ना कि जामवंत ने उनको, जामवंत के वचन सुहाए, जो सुंदरकांड में एक चौपाई आती है, तो जामवंत उनको याद दिला रहे हैं, मतलब वो एक्चुअल में वो शिक्षा ही उनके पास वापस आ रही है। तो ये पूरा रिप्रेजेंटेशन था, जब तक आप किसी चीज़ के लिए योग्य नहीं हो तब तक वो चीज़ आपके पास होगी भी, तब भी आप उसका कुछ ही नहीं कर पाओगे।
तो अभी आप इस्तेमाल नहीं कर पाओगे उसको।
एग्जैक्टली। तो ये यही है कि इंद्र को सब बोलते हैं कि तुमने Vajra से बच्चे पे अटैक कर दिया या फिर तपस्वी की तपस्या भंग कर दी, पर एक्चुअल बात यही है कि इंद्र मेक श्योर करेंगे कि क्या तुम योग्य हो या नहीं हो, और जब हो जाओगे तो तुमसे ज़्यादा बुद्धिमान और बलवान और कोई नहीं होगा।
तो अगला सवाल ये है कि हमारी जितनी भी कथाएँ हैं उनमें भगवान की बात तो होती होती है, बट हमने ये देखा कि पशुओं की बात भी बहुत होती है, तो इतना इंपॉर्टेंस उनको भी क्यों दिया जाता है हमारे यहाँ पे, इसका क्या रीज़न है?
हम्म। देखो, पशुओं को इस वजह से इम्पोर्टेंस दिया जाता है। पहली बात तो हम ये समझें कि जो एक डिफरेंस दिखाया गया है मानव और पशु का, मनुज और एक पशु का जो डिफरेंस होता है वो होता है विवेक और चेतना का। वो जानवर भी वही खा रहा है, अगर पेड़ पत्ते खा रहा है तो हम भी एक तरीके से पेड़ पत्ते खा रहे हैं, चाहे वो प्रोसेस्ड खाएं, वो हमारी चेतना है कि उसको प्रोसेस करके खा रहे हैं।
हम्म। हाँ हाँ। हाँ जी बिल्कुल।
हमारे पास एक एक्स्ट्रा स्टेप होता है पशुओं से वो करे तो। अब क्यों पशुओं को इतना इम्पोर्टेंस दिया गया है? क्योंकि अगर आप हमारे जो देवों की भाषा कही जाती है संस्कृत, अगर उसको पढ़ते हो, हमारे एक टीचर है वो हमको बड़ी अच्छी अच्छी बातें बताते हैं, उसमें से उनको उन्होंने ये बात बताई थी कि संस्कृत भाषा में किसी को भी नाम उनके रूप की वजह से नहीं मिला, उनके गुण की वजह से मिला है।
अच्छा।
ठीक है, अगर अश्व है, ठीक है, अश्व को अश्व का नाम इसीलिए नहीं मिला क्योंकि वो घोड़ा है, अश्व को अश्व का नाम इसलिए मिला क्योंकि वो व धातु से आता है और उसका मतलब होता है गति करते रहना।
अच्छा, स्पीड।
ठीक है, हाँ, स्पीड, निरंतर गति करते रहना। और कितना हॉर्स पावर कहाँ से आया? हॉर्स से ही तो आया, अश्व से आया है।
हम्म हम्म हाँ जी बिल्कुल बिल्कुल।
तो वो निरंतर गति करने वाले को अश्व कहा जाता है।
ओके।
और अगर और भगवान को भी पशुओं के साथ इसलिए दिखाया जाता है क्योंकि भगवान गुणों की बात करते हैं। चाहे आप कितना भी कहो, भगवान कभी रूप में जाने को तो नहीं कहते किसी को भी कि किसी को रूप के बेसिस पे जज करेंगे, सबको गुणों के बेसिस पे चेक किया जाता है।
हम्म।
और एक ये भी रीज़न होता है कि कभी आप देखोगे कि सारे देवताओं के जो वाहन हैं वो पशु ही क्यों होते हैं, क्योंकि ये दिखाते हैं कि जो पशु की बुद्धि होती है, जिसके पास विवेक या चेतना नहीं है, उसके ऊपर सच्चिदानंद भगवान बैठे हैं, मतलब कि उसके ऊपर सवार बैठे हैं। हमेशा किसी भी कर्म से जो एक श्रमिक कर्म होता है ना, उसके ऊपर हमेशा चेतना आती है। जब हम उस कर्म के ऊपर चेतना को रखेंगे तभी हम कुछ बहुत बड़ा इस समाज में कर पाएंगे। दूसरी बात, जितने भी ये पशु हैं, जैसे मैंने आपको कहा गुण के बेसिस पे होता है, ये हर कोई कुछ ना कुछ रिप्रेजेंट करता है। जैसे कि नंदी हैं, भगवान शंकर नंदी पे बैठते हैं, बैल हैं वो, पर लोग कहते हैं कि बस बैल है, पर उनके चार, वो धर्म का इतना बड़ा प्रतीक है कि उनके जो चार पैर हैं वही चार स्तंभ है धर्म के, जो कि है तप, सत्य, पवित्रता और दान।
हम्म।
और अगर आप शंकर भगवान का, अब जैसे शंकर भगवान की बात हो रही है, दूसरा जो आप उनके पास पशु देखते हो वो है एक सांप, जो कि उनके गले में रहता है।
हम्म गले में रहता है।
हम किसी भी व्यक्ति को सांप कब कहते हैं? जब वो टेढ़ी मेढ़ी चालें चलता है, राइट? सबसे सबसे बेसिक वो यही है कि टेढ़ा मेढ़ा सांप चल रहा है, जो टेढ़ी मेढ़ी चालें चले, जो विषैला हो, उसको हम कहते हैं कि तू सांप प्रवृत्ति का है।
हाँ यस। हम्म हम्म।
तो जो लोगों की टेढ़ी मेढ़ी चालों को, जो लोगों के विष को, इस समाज के विष को अपने गले में आभूषण की तरह लगा के बैठता है, वो कौन है? शंकर भगवान।
शिव जी।
तो हर कोई है ना भगवान के गुण को बताने के लिए कि भगवान क्या रिप्रेजेंट करते हैं, भगवान क्या कर सकते हैं, इसी वजह से पशुओं को रिलेट किया जाता है और ये बताया जाता है कि पशु भी वो काम कर्म कर सकते हैं, मनुष्य भी वो कर्म कर सकते हैं, बट जो मेन डिफरेंस है वो है विवेक का।
हम्म।
जब तक आप अपना विवेक जागृत नहीं करोगे, विवेक से कोई कोई भी डिसीजन नहीं लोगे, तब तक कुछ भी फायदे का नहीं है। तभी तो लोगों को कहा जाता है जो बैठे रहते हैं, खाते पीते रहते हैं कि तुम पशु समान ही हो।
हम्म।
क्यों कहा जाता है? इसी वजह से, क्योंकि वो विवेक जागृत नहीं है। अगर विवेक जागृत होता, कुछ प्रोडक्टिव कर रहे होते।
तो किसी ने पूछा है कि ऋषि विश्वामित्र इतना क्रोधित होते थे तो वो अपना ही यज्ञ को क्यों नहीं बचा पाए?
रामायण में जब श्री राम आते हैं, देखो पहली बात तो अगर आप कभी भी नॉर्मली हमको ये बचपन से बताया जाता है कि कुछ बुरा मत बोलो, क्यों?
हाँ जी हाँ जी। हम्म।
क्योंकि बुरे के साथ है ना बुरा कर्म भी आता है, क्योंकि आप अंदर से जब बुराई बाहर निकालते हो तो वो बुराई आपको सहनी भी पड़ती है। एनर्जी इक्वल मात्रा में ही चलती है ना, पैरिटी तो हर जगह होती है।
यस यस।
तो एग्जैक्टली इसी वजह से कि जब ऋषि, बहुत बड़े ऋषि, चाहे वो दुर्वासा रहे हों चाहे वो विश्वामित्र हो, ये तपस्या करते थे, पर जब ये क्रोध करते थे ना, उस तपस्या का फल भी निकल जाता था सारा।
अच्छा।
तो जब वो इस यज्ञ को कर रहे थे तो उन्होंने श्री राम को लेके गए।
हम्म।
माना कि रामायण को पूरा रचना था, इतनी सारी चीज़ें बीच में हुई, कभी मैं आपको विस्तार से इस बारे में बताऊंगी, पर इतनी सारी विद्या ऋषि विश्वामित्र ने श्री राम को दी जो कि उनको आगे युद्ध में काम आएगी।
हम्म।
पर उससे इम्पॉर्टेंटली पता है, ये जो यज्ञ, जैसे ये छोटी छोटी चीज़ें बताई जाती है कथाओं में कि वो यज्ञ प्रोटेक्ट करने के लिए लेकर आए, यज्ञ तो कोई भी कर सकता था, उस यज्ञ में ये सब ही क्यों डाला जा रहा था कि मारीच और सुबाहु उस यज्ञ को भंग कर रहे थे, तो वो मदिरा और मांस ही क्यों डाल रहे थे, कुछ और भी तो डाल सकते थे, ऋषि को भी तो परेशान कर सकते थे, क्यों नहीं किया?
हाँ जी हाँ जी। हाँ।
तो अगर आप पढ़ो, कोई भी पढ़े, तो सबसे पहले सबका डाउट आता है कि हमारे धर्म में सात्विक खाने को लेकर इतना ज़्यादा इंपॉर्टेंस क्यों दिया जाता है कि किसी पशु को मत मारो, मांस मत खाओ, मदिरा मत पियो, ये सब क्यों कहा जाता है?
हम्म हम्म।
क्योंकि जैसे उस यज्ञ में सुबाहु और मारीच मदिरा और मांस डाल के उसको भंग कर रहे थे ना, वैसे ही ऐसा यज्ञ निरंतर रूप से कॉन्स्टेंटली हमारे अंदर होता है। हमारे पेट में एक जठराग्नि होती है, एक ऐसी अग्नि जो कि हमको खाना पचाने में हेल्प करती है, सारे जितने भी डाइजेस्टिव प्रोसेसेस होते हैं, तो वो अग्नि कभी बुझती नहीं है, वो चलती रहती है कॉन्स्टेंटली ट्वेंटी फोर सेवन।
हम्म। हाँ जी।
तो इसीलिए कहा जाता है कि यत पिंडे तत् ब्रह्मांडे, कि ये जो पूरा बाहर आपको सृष्टि दिख रही है ये आपके अंदर ही है। जैसे वो उस सृष्टि को पवित्र करने के लिए यज्ञ कर रहे हैं, वैसे आपकी सृष्टि के अंदर भी यज्ञ चल रहा है, पर आप उसको कितना पवित्र रखोगे, उसको क्या सामग्री दोगे, वो आपके हाथ में है। कि अगर आप उसको मांस या मदिरा दोगे तो वो भंग ही होती जाएगी, उसका कोई फ्रूटफुल वो नहीं आने वाला। अगर आप प्रोवाइडेड कि जैसे हमारे साहित्य में लिखा रहता है कि एक मुमुक्षु का, एक सीकर का जो अल्टीमेट गोल है भगवान के पास पहुंचना, अगर आप बस जी रहे हो इस जीवन में फिर तो आपको जो करना है वो करो, बट अगर आप एक अल्टीमेट कॉज की तरफ भगवान से एक होना चाहते हो, ईश्वर से, परमात्मा से एक होना चाहते हो, तो आपको निरंतर रूप से अपना जो अंदर यज्ञ चल रहा है उसमें सामग्री भी उतनी ही शुद्ध डालनी पड़ेगी जिस शुद्धि की तरफ आप बढ़ रहे हो।
हम्म। ओके।
तो इसी वजह से ना, या तो एक तो ये बताने के लिए कि अपने अंदर के यज्ञ को पवित्र रखो, श्री राम जैसे बनो, संतुलन संतुलन लेकर आओ अपने जीवन में, धर्म लेकर आओ, उसके थ्रू ये सब करो।
हम्म।
दूसरी बात कि ताकि ऋषियों का तपस्या जो है वो भंग ना हो, इस वजह से उन्होंने श्री राम को लेकर आए थे। तीसरा रीज़न इस वजह से लेकर आए थे क्योंकि उनको पता था, ऋषि विश्वामित्र इतने बड़े ऋषि थे, ब्रह्मर्षि थे, उन्हें पता था कि आगे क्या होने वाला है, तो श्री राम को उसके लिए सज्ज करना था, योग्य बनाना था। और उसके बीच में उन्होंने उन्हें इतनी सारी विद्याएं दी, बला अति बला, क्या क्या नहीं, सौ टाइप के शस्त्र और अस्त्र भी दिए, ताकि वो उस युद्ध में, ताकि वो उस विद्या से पारंगत होकर उस युद्ध को जीत पाए।
तो काफ़ी लोगों ने ये सवाल पूछा है और ये आखिरी सवाल भी है कि हमारे यहाँ पे organ donation को लेकर आपका क्या ओपिनियन है, मतलब वैदिक साहित्य के संदर्भ में?
ओके, सो काफ़ी लोग जो uh, वेद पाठी होते हैं या फिर जो मंत्रों को बहुत ज़्यादा uh, मतलब बिल्कुल मैकेनिज्म से चलते हैं ना, वो ये कहते हैं कि ऐसा नहीं करना चाहिए। बट मैं ऐसा पर्सनली मानती हूँ, ये मेरा पर्सनल ओपिनियन है, कोई भी कुछ भी सोच सकता है, बट ऐसा मेरा पर्सनल ओपिनियन है कि आज तक जितनी भी कथाएं हमने सुनी है उसमें काफ़ी ऐसी कथाएं हैं जहाँ पर लोगों ने समाज के कल्याण के लिए, समाज के हित के लिए अपनी काफ़ी सारी चीज़ों का बलिदान दिया है, सैक्रिफाइसेस दिए हैं।
हम्म, सैक्रिफाइसेस दिए हैं।
Even for a better word sacrifice भी नहीं, बट अपने आप को अर्पित कर दिया है ग्रेटर कॉज के लिए। जैसे दधीची थे, दधीची ने अपने अंदर की अस्थियों का दान दिया था। किसको? सारे देवताओं को, ताकि वृत्तासुर नाम का एक राक्षस मर सके। उनकी अस्थियों से एक ऐसा वेपन बनाया गया था जिससे कि इंद्र ने वृत्तासुर का वध किया था।
अस्थियों से।
अस्थियों से, उनके अंदर की अस्थियों से। उन्होंने लिटरली अपने आप को अर्पित कर दिया था कि हाँ मेरी अस्थियों से मेरे अंदर इतना तेज है कि मेरी अस्थियों से ही हो पाएगा, तो मैं चाहूँगा कि समाज के ग्रेटर कॉज के लिए कि जो वृत्तासुर है, ये देवताओं के बीच में जो इसने हाहाकार मचा रखा है, ये आज ही खत्म हो और सब कुछ कुशल मंगल हो, तो मैं अपना बलिदान देता हूँ। दूसरी बात कि जब रामायण का युद्ध चल रहा था, अब ये बात आपको मिल जाएगी कृतवास रामायण में। जब रामायण का युद्ध चल रहा था, अकाल बोधन की कथा है जहाँ पर श्री राम देवी की उपासना करते हैं युद्ध के बीच में।
हम्म हम्म।
उनको 108 कमल देवी को चढ़ाने होते हैं, पर देवी उनका टेस्ट लेने के लिए एक कमल एंड मोमेंट पे, वो मुहूर्त खत्म होने वाला था, एक कमल एंड मोमेंट पे छुपा लेती हैं।
छुपा लेती हैं।
तो श्री राम इतने परेशान होते हैं, इतने परेशान होते हैं कि मैं हनुमान को बोल भी नहीं सकता कि तुम एक और कमल ले आओ, क्योंकि इतना टाइम ही नहीं है। तो उनको अचानक से याद आता है, और इसके पीछे एक बहुत सुंदर कविता भी है, राम की शक्ति पूजा, जो कि एक बहुत ही बढ़िया कवि ने लिखी है, आप उसको पढ़ भी सकते हैं। पर उसमें श्री राम को अचानक से याद आता है कि उनकी माँ उनको बचपन में है ना कमल नयन बुलाया करती थी, कि उनके नयन, उनकी आँख कमल जैसी है। तो वो बिल्कुल तत्पर हो जाते हैं उस रावण को मारने के लिए। वो रावण जितनी भी नेगेटिव चीज़ों को रिप्रेजेंट करता था, उसको इस समाज से हटाने के लिए वो तत्पर हो जाते हैं। वो अपनी आँख को बाहर निकालते हैं 108वें कमल पे, और जैसे ही वो निकालती हैं वैसे ही देवी आकर उनका हाथ थाम लेती है और उनको विजय का वरदान देती हैं कि आपकी ही जीत होगी।
मतलब वो अपनी आँख डोनेट करने के लिए रेडी हो गए थे।
आँख लिटरली तत्पर हो गए थे, उन्होंने बाण पकड़ा और आँख ऐसे निकालने लगे, वैसी देवी ने आके हाथ पकड़ लिया।
अच्छा।
मतलब मैं कह रही हूँ कि ऐसी काफ़ी सारी कथाएं हैं, पर ये मेरा पर्सपेक्टिव है कि भगवान ने एक अल्टीमेट कल्याण के लिए तत्पर रहे हैं अपने आप को अर्पित करने के लिए। तीसरी बात, एक पर्टिकुलर शिष्य की पर्सनल सृष्टि में सबसे बड़ा जो स्थान होता है, भगवान से भी बड़ा, वो होता है गुरु का। आपने एकलव्य की कथा पढ़ी होगी, बिना क्वेश्चन करे कि द्रोणाचार्य ने क्या कहा, क्यों कहा, उन्होंने अपना अंगूठा बलिदान कर दिया।
हम्म हाँ जी।
क्यों? क्योंकि उन्हें लगा कि ये मेरे लिए सब कुछ है, ये मेरे लिए सर्वोत्तम है, भगवान से भी ऊपर है, इन्होंने मुझसे कहा है मैं दूंगा। चाहे अब आप आज के संदर्भ में बात कर रहे हो कि ऑर्गन डोनेशन किसी और के कल्याण के लिए, तो एक बात बताओ ना, ये शरीर तो नश्वर है, ये पंचभूत से बना है, और इसी धरती पे, यहीं पे अगर आप किसी क्रिमेशन ग्राउंड पे भी जाओगे तो आप देखोगे वहाँ पे बस चूरा बचता है और कुछ नहीं बचता।
हम्म। कुछ नहीं बचता।
तो ये सब यहीं रहने वाला है, वो आत्मा ही ऊपर जाएगी और फिर अगला जन्म लेकर वापस से फिर से एक नया शरीर धारण करके आ जाएगी। तो अगर इस नश्वर शरीर का किसी को कुछ काम आ जाए, किसी नेत्रहीन को नेत्र मिल जाए, कोई इस सृष्टि को फिर से देखने लगे, आपने तो हर रंग देख लिया, पर कोई और उन्हीं नेत्रों से और रंग देखे तो इसमें बुरी बात क्या है?
बिल्कुल। हम्म।
तो आई थिंक कि this is something very personal, लोग कुछ भी अपने हिसाब से मान सकते हैं, बट मेरा ये मानना है कि अगर आप किसी के कल्याण के लिए, स- अ, समाज के कल्याण के लिए, किसी पर्सनल एक इंडिविजुअल इंसान के कल्याण के लिए भी कुछ कर पाओ ना इस जीवन में, तो वो बहुत बड़ी बात है। तो आज के लिए तो बस इतना ही। आप अपनी और क्वेरीज को नीचे कमेंट्स में या फिर डीएम कर सकते हैं, आपको तो पता है कि क्या करना है। तो जल्दी से सब्सक्राइब करें अगर आपने नहीं किया है, सबके साथ शेयर करें और, और हमारे पास क्वेरीज भेजें ताकि हम उन्हें ऐसे ही सॉल्व करते रहें। May the Shakti be with you. जय श्री राम।